तो दोस्तों आज है 16 जून 2023, मार्केट में आज बहुत ही शानदार रिकवरी देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 18,826 पॉइंट पे लगभग 0.74% तेजी के साथ। तो देखिए आज की डेट पे आईटी सेक्टर को छोड़ के ऑलमोस्ट सारी सेक्टर दोस्तों पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। तो बात करेंगे इस वीडियो पे एक ऐसे स्पेसिफिक सेक्टर जिसके हर एक कंपनी का शेयर आज बम्पर तेजी के साथ क्लोजिंग दिया। तो चले बिना किसी टाइम वेस्ट किए एक एक करके कंपनी यानी शेयर्स का नाम, साथ में एक्चुअल में क्या हुआ है सारे न्यूज़ आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ और क्या आपको इसके अंदर खरीदारी करना चाहिए या क्या आपका रणनीति हो सकता है, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। तो दोस्तों आपको मालूम होगा हाल ही में जो हमारे पीएम है मिस्टर नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने यूएस विजिट में गया है, ठीक। तो वहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग सेक्टर वाइज बात करें या सेगमेंट वाइज बात करें, यहाँ पे टाई अप किया है यूएस के अंदर। तो आप देख सकते हो न्यूज़ का हेडलाइन वैसा ही है कि India US relationship is a defining strategic partnership. तो यहाँ पे बहुत अलग-अलग सेक्टर वाइज तो हम बात नहीं करेंगे, बात करेंगे एक स्पेसिफिक सेक्टर जिसका नाम है डिफेंस सेक्टर। और आप अगर इस चैनल को रेगुलर फॉलो करते हैं तो आपको अच्छे से मालूम होगा, इसके बहुत पहले से मैं आपको बार-बार बोला था कि डिफेंस सेक्टर को इग्नोर मत करना। इसके मतलब इस सेक्टर के हर एक stock को आप अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके जरूर रखना, ठीक है। अब देखिए खरीदारी करना ना करना वो आपके ऊपर है, वो मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ, बट वॉच लिस्ट में ऐड करके जरूर रखना। तो आप देख सकते हो न्यूज़ का हेडलाइन कुछ ऐसा है कि jump starting the next phase of US India defence ties. अब देखिए अगर हम बात करें डिफेंस के मामले में नंबर वन कंट्री है यूएस, ये हम सभी को मालूम है। तो नंबर वन कंट्री के साथ दोस्तों इंडिया का जब डिफेंस यहाँ पे टाई अप होगा तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये बात का अलर्ट मैं आपको इसके पहले भी बोला था। अब बात यह है कि देखिए यहाँ पे अलग-अलग सेगमेंट वाइज, चाहे हम बात करें इंजन के मामले में जो फाइटर एयरक्राफ्ट है इंजन के मामले में, या हम हेलीकॉप्टर बात करें, मिसाइल्स की बात करें, अलग-अलग दोस्तों जो, अ, प्रोडक्ट है उसको यहाँ पे टाई अप किया है इंडिया यूएस के बीच में, और यहाँ पे काम भी करेगा एक साथ। जैसे कि एक टाइप का ऐसे भी समझ सकते हो, आज से कुछ साल पहले आपको याद होगा जब ब्रह्मोस जो सबसे ज़्यादा, अ, मतलब फास्ट यहाँ पे सुपरसोनिक जो क्रूज मिसाइल, अ, एयर मिसाइल थी ब्रह्मोस, तो ब्रह्मोस का जब प्रोजेक्ट हुआ था तब इंडिया और साथ में रशिया का यहाँ पे टाई अप हुआ था, तो उसके थ्रू क्या निकला ब्रह्मोस। तो सेम टू सेम दोस्तों टाई अप भी यहाँ पे इंडिया और यूएस के बीच में आगे आपको देखने को मिल सकता है। तो बेसिकली जो टाई अप है एक इनिशियल स्टेज में है, कभी ना कभी दोस्तों इसके ऊपर आपको जो कि स्टेप बाय स्टेप प्रोसेसिंग देखने को मिल जाएगा। और आज की डेट में और एक अपडेट्स आया, ये भी आप देख लीजिए, ये भी आज का अपडेट है। ये देखिए 16 तारीख को Tejas mark one A trainer first series production revealed. तो आज की डेट में दोस्तों ये रिवील्ड कर चुका है कौन, इंडियन एयरफोर्स की जो डेप्यूटी चीफ फाइल्स, तो यहाँ पे मेंशन भी किया। तो हम बात करेंगे डिफेंस सेक्टर के ऊपर, ठीक है। तो डिफेंस सेक्टर की हर एक शेयर, चाहे हम बात करें एक स्मॉल कैप कंपनी से लेकर मिड कैप कंपनी या हो या बड़े हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जैसे बड़े लाखों करोड़ को एक कंपनी हो, हर एक शेयर में आज बम्पर तेज़ी देखने को मिला। एच एल की बात करें, भारत डायनामिक की बात करें, या हम बात करें यहाँ पे मझगांव डॉक का, या हम बात करें यहाँ पे डेटा पैटर्न्स का, या हम बात करें पारस डिफेंस का, हर एक शेयर आपने देखा कि बहुत ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। खास करके मझगांव डॉक, इसके पहले भी मैं आपको बोला था कि इसको रडार में ज़रूर रखिए, क्योंकि इस टाइप के रिटर्न्स दोस्तों मतलब बहुत ही अब बोलते कि मतलब ये नॉर्मल रिटर्न नहीं है। एक साल पे 380% का रिटर्न दिया, वो भी बहुत ही कंसिस्टेंट वे पे, मतलब ऐसा नहीं कि upper circuit upper circuit upper circuit ऐसे करके दिया, बहुत ही कंसिस्टेंट वे में रिटर्न दिया। खास करके जब ये मार्केट को लिस्ट हुआ था तब से लेकर अभी तक कितना साल हुआ है, 2020 में लिस्ट हुआ था अक्टूबर के महीने पे, मतलब ऑलमोस्ट देखा जाए ढाई साल हुआ है, ठीक है, ढाई साल से थोड़ा ज़्यादा। तो ढाई साल पे दोस्तों 600% का रिटर्न देना ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, ठीक है। अब बात करेंगे एक एक करके शेयर वाइज। तो सबसे पहले हम पकड़ते हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को। तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रहा था कि सर इसके ऊपर क्या करें। अब देखिए, आप अगर इस चैनल को फॉलो करते हो रेगुलर, आज से ज़्यादा पुराने बात नहीं है, थोड़ा चार महीने पहले जाइए, चले जाइए, चार महीने पहले, कौन सा डेट, डेट भी मैं आपको बोल देता हूँ, फर्स्ट फरवरी के दिन याद करके देखिए क्या था। फर्स्ट फरवरी के दिन इंडिया के अंदर यूनियन बजट पेश किया गया था एफ एम मिनिस्टर द्वारा, ठीक। अब बात एक उस दिन डिफेंस सेक्टर पर कुछ ना कुछ एक्सपेक्टेशन लोगों का था कि इस बार कुछ ना कुछ अपडेट ज़रूर आएगा। अनफॉर्चुनेटली सारे जो एक्सपेक्टेशन में पानी भेज दिया। तो एक्चुअल में क्या हुआ था, उस दिन क्रैश हुआ था डिफेंस सेक्टर खास करके। एक एक दिन में हमने देखा था उस बजट के दिन डिफेंस स्टॉक्स के अंदर, जैसे कि एच एल उस दिन मुझे अच्छे से याद है चार पाँच परसेंट गिर गया था। तो उस समय मैं आपको क्या बोला था, इसको इग्नोर मत करना, आज की डेट में हो सकता है गिर रहा है बट फ्यूचर में इसके अंदर ग्रोथ जरूर होगा। तेईस सौ रुपये से ज़्यादा पुराने बात नहीं, मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा, आप अगर चार महीने पहले भी इसके अंदर इन्वेस्ट करके रखे सिक्सटी थ्री परसेंट का रिटर्न आपको मिल जाता है आज की डेट पे। इमेजिन कीजिए। अब देखिए ये पहली बार नहीं, इसके पहले बाद भी बहुत बार मौका दिया था। मार्च की फोर्थ वीक पे भी आप देख सकते हो ये सर ढाई हज़ार का थोड़ा नीचे पहुंच गया था ऊपर अपना हाई टच करने के साथ साथ। अब बात करेंगे देखिए लास्ट एक महीने पे बाईस से तेईस परसेंट चल चुका है। अगर आप इसको बॉटम से लेकर टॉप तक कैलकुलेट करोगे तो ये रिटर्न्स ऑलमोस्ट अट्ठाईस परसेंट आपको दिख जाएगा। अब देखिए एच एल कोई छोटे कंपनी है नहीं, सबसे पहली बात इसका मार्केट कैप आप देख सकते हो one point two nine lakh crore का है, एक लाख उनतीस हज़ार करोड़ का। पी रेशियो बाकी सब कुछ ठीक ठाक है डिविडेंड, बट इसका मार्केट कैप इतना ज़्यादा है और एक महीने पे अट्ठाईस परसेंट रिटर्न बॉटम से लेकर टॉप तक देना दोस्तों बहुत बड़ी बात है। और जिस वजह से आज की रेट में ये जो शेयर है आपको ओवर बॉट जोन पे देखने को मिल जाएगा। इसका जो आर एस I index है करीब करीब एटी क्रॉस कर चुका है। तो जिस वजह से I think अगर आपको एच एल में इन्वेस्ट करना है थोड़ा बहुत पेशेंसफुली आपको वेट करना चाहिए कि सटीक प्राइस आने तक। हाँ, बहुत लोग हमने देखा कुछ टाइम पहले इन्वेस्ट किया था, मतलब ज़्यादा पुराने बात नहीं, अगर आप दो महीने पहले भी पहुंच जाएंगे तब भी आप देख सकते हो शेयर सत्ताईस सौ अट्ठाईस रुपये में था। आज की डेट में देखिए एक दो महीने पहले, मतलब एक दो महीने के भीतर भीतर हज़ार पॉइंट ऊपर छलांग लगा दिया, काफ़ी शानदार रिटर्न दिया। तो I think मुझे लगता है कि यहाँ पे आपको थोड़ा पेशेंसफुली वेट करना चाहिए। शेयर ऐसा नहीं है कि हमेशा ऊपर जाता चला जाएगा, नीचे आएगा, करेक्शन होगा, फिर से जैसे यहाँ पे स्टेबल पोजीशन पे आएगा तब यहाँ पे इन्वेस्ट करने का मौका भी मिल जाएगा। और यहाँ पे मैं थंबनेल पे तो बहुत कम लिखा दिया, आप देख सकते हो एक साल पे ये एक सौ परसेंट का रिटर्न दिया। बी डी एल की बात करें, ये भी देखिए उस क्वालिटी की कंपनी है, लास्ट एक महीने पे ये भी साढ़े नौ परसेंट का रिटर्न दिया। खास करके अगर हम एकदम बॉटम से लेकर टॉप तक कैलकुलेट करें तो देखिए रिटर्न्स का प्रोफाइल आपको सत्रह परसेंट के आसपास आपको निकल के आएगा। ये शेयर भी आज के डेट में काफ़ी ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। ये भी बड़ी कंपनी है, कोई छोटे कंपनी है, इक्कीस हज़ार करोड़ के आसपास एक मिड कैप कंपनी है, अच्छी कंपनी है। ये शेयर भी हमने देखा लास्ट एक साल पे ऑलमोस्ट पैंतालीस परसेंट का रिटर्न दिया, बहुत ही कंसिस्टेंट वे पे। तो इसके साथ भी आप जा सकते हो, कंपनी लगातार यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट मिल रहा है। ऑल टाइम हाई की बात करें तो देखिए एक हज़ार दो सौ सोलह रुपये, जो कि आज से कुछ टाइम पहले ये टच किया था। आई थिंक देखिए यहाँ पे अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो देखिए शेयर एक महीने की बात करें या पाँच दिन की बात करें, देखिए अचानक से इसमें छलांग देखने को मिला। तो आई थिंक इसमें आपका बेस्ट बाइंग लेवल होना चाहिए अप्रॉक्सीमेटली ग्यारह सौ रुपये से लेके एक हज़ार एक सौ पचास के भीतर, ठीक है, बी डी एल के अंदर अगर अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो। बाकी बात करेंगे मझगांव डॉक, तो देखिए मझगांव डॉक एक टाइम पे छोटे कंपनी था, आज की डेट में एक मिड कैप कंपनी बन चुका है। लगभग तेईस से चौबीस हज़ार करोड़ का आसपास इसका मार्केट कैप है। ये भी पी एस यू कंपनी है, डिविडेंड भी कंपनी अच्छा देता है। मझगांव डॉक की बात करें, देखिए आज बारह परसेंट, कुछ दिन पहले भी हमने देखा था ये बीस परसेंट का परसेंट की लग गया था, ठीक है, आज की डेट में दस परसेंट के ऊपर जंप कर दिया, एक महीने पे अड़तालीस परसेंट का रिटर्न भी दे दिया। तो आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो, एक शेयर अगर आपको एक महीने पे ऑलमोस्ट पचास परसेंट के करीब करीब रिटर्न दे रहा है, अगर आप देखोगे इसका बॉटम से लेकर टॉप तक रिटर्न्स का प्रोफाइल करीब सिक्सटी परसेंट, इमेजिन कीजिए एक शेयर सिक्सटी परसेंट रिटर्न आपको विद इन वन मंथ दे रहा है, तो इससे ज़्यादा क्या एक्सपेक्ट करोगे। इसका जो आर एस आई इंडेक्स है आज की डेट पे हाईली ओवरबॉट जोन पे चल रहा है। और देखिए मैं हमेशा क्या बोलता हूँ, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो हमेशा पेशेंस रखना पड़ेगा सटीक प्राइस आने तक। जब शेयर आएगा स्टेबल पोजीशन पे आएगा, जैसे कि देखिए इसके इसके पहले भी बहुत बार मौका दिया था शेयर, ऐसा नहीं कि मौका नहीं दिया था। ये देखिए शेयर में गिरावट हुआ था छः सौ सात सौ रुपये में, कितने टाइम से कंसोलिडेट करा था। फाइनली जब शेयर में तेज़ी देखने को मिला, कहाँ से कहाँ निकल गया। तो सटीक प्राइस आने के तक आपको वेट करना चाहिए। डेटा पैटर्न्स में मैं बोलूँगा ज़्यादा पुराने बात नहीं, हज़ार पे पहुँच गया था। ये देखिए हज़ार का शेयर हज़ार में मिल रहा था भैया, हज़ार पे छः महीने पहले। उस लेवल पर अगर आपने बाई किया होते आज की डेट में कितना 85 से 87 परसेंट का रिटर्न, तो इमेजिन कर सकते हो कितना शानदार रिटर्न देने वाला शेयर। डेटा पैटर्न्स भी अच्छी कंपनी है, यहाँ पे भी आप जा सकते हो, बट इमीडिएटली नहीं, क्योंकि देखिए ये शेयर भी एक महीने पे काफ़ी चल चुका है। आई थिंक थोड़ा बहुत पेशेंसली वेट करके आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। बाकी बात करें पारस डिफेंस, मुझे लगता है कि इमीडिएटली पारस डिफेंस में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आप देखिए अगर आपको इन्वेस्ट करना है, आप पूछोगे मेरे के ओपिनियन है कौन सा शेयर हम वॉच लिस्ट में ऐड करें या कौन से शेयर को खरीदारी करें, तो मैं यहाँ पे बोलूँगा टॉप थ्री, मुझे लग यहाँ पे तीन शेयर मैं आपको रिकमेंड करूँगा। एक एच एल का शेयर, दूसरा आई थिंक यहाँ पे आपको डेटा पैटर्न्स ये भी ऐड करके रखना चाहिए, ये भी अच्छी कंपनी है, साथ साथ मझगांव डॉक। तो ये तीन शेयर मैं आपको बोलूँगा, इसको आप वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए। बाकी खरीदारी करना ना करना आपके ऊपर है, खुद प्रॉपर स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। फिलहाल दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तक तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।